21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन सुचारू एवं व्यवस्थित रूप से किए जाने हेतु राज्य, जिला, ब्लॉक, उपखंड के साथ साथ ग्राम पंचायत स्तरीय समितियों का गठन कर लिया गया है। इन्हें आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं कि वह कोविड 19 की पालना करते हुए योग के साथ रहो, घर पर रहो थीम पर घर घर योगाभ्यास करने के लिए लोगों को प्रेरित किया जाए। ऑनलाइन व्याख्यान एवं कार्यशाला का आयोजन भी इस दौरान किया जाए। घर पर ही रहकर योग करें और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में अपनी भागीदारी निभाएं। इसे लेकर अधिक से अधिक लोगों को प्रेरित किया जाए। आपको बता दें कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। इसे लेकर राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार ने योग के साथ रहो, घर पर ही रहो थीम पर घर घर योगाभ्यास कराने के लिए निर्देश जारी किए हैं। बिनाई पंचायत समिति की ग्राम पंचायत पड़ांगा के भामाशाह सुनील कावड़िया अपनी माता प्रेम देवी कावड़िया की पुण्य स्मृति में गांव के मुख्य मार्ग पर भव्य प्रवेश द्वार बना रहे हैं। आपको बता दें कि भामाशाह सुनील कावड़िया ग्राम पड़ांगा में मॉडल तालाब, मंदिरों का जीर्णोद्धार, सड़कें, पौधारोपण के सहित शमशान व कब्रिस्तान का विकास भी अपनी निजी कोष से करवा चुके हैं। किशनगढ़ विधायक सुरेश टांक की अनुशंसा पर राज्य सरकार द्वारा जारी की गई किशनगढ़ विधानसभा क्षेत्र के ब्लॉक अराई एवं किशनगढ़ के विभिन्न ग्रामीण क्षेत्रों में पाँच करोड़ से नॉन पैचेबल व मिसिंग लिंक सड़कें निर्माण की प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति हुई जारी। पाँच करोड़ की राशि से ग्रामीण क्षेत्र में निर्मित होने वाली विभिन्न सड़कों से कई ग्राम पंचायतों के साथ साथ हजारों ग्रामीण जन भी होंगे लाभान्वित। ग्रामीणों को आवागमन में होगी सुविधा। आपको बता दें कि किशनगढ़ विधानसभा क्षेत्र में सड़क निर्माण को लेकर किशनगढ़ विधायक सुरेश टांक ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से आग्रह किया था। विधायक सुरेश टांक लगातार विधानसभा में भी किशनगढ़ के विकास के मुद्दे उठाते रहते हैं। विधायक सुरेश टांक ने बताया कि मोतीपुरा से पचीपला तक साढ़े तीन किलोमीटर की सड़क, माला से जिला सीमा तक तीन किलोमीटर की सड़क, देवरिया से मुंडोती तक तीन किलोमीटर की सड़क, आकोड़िया से तेलीवाड़ा तक डेढ़ किलोमीटर की सड़क तथा नए डंपिंग यार्ड से टुकड़ा गांव तक ढाई किलोमीटर की सड़क, रामपुरा की ढाणी से सरगांव तक लगभग एक किलोमीटर की सड़क, नया गांव से लादियों की ढाणी सरगांव तक चार किलोमीटर की सड़क का निर्माण करवाया जाएगा। इन विभिन्न सड़कों पर पाँच करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी। इस संबंध में विधायक सुरेश टांक ने बताया कि ग्रामीण क्षेत्र में उपरोक्त सड़कों के निर्माण से किशनगढ़ विधानसभा क्षेत्र के ब्लॉक अराई एवं किशनगढ़ की ग्राम पंचायतें अराई, बोगादीत, कालानाड़ा, बोराड़ा, आकोड़िया, गोठियाना, मंडावरिया, खातौली, सरगांव, डिडवाड़ा तथा इसके आसपास के अन्य ग्राम पंचायतों को भी फायदा होगा।
पंचायत राज संस्थाओं के पुनर्गठन एवं नवीन पंचायत समिति के गठन को लेकर अजमेर जिले के कद्दावर कांग्रेस के नेताओं ने पूरा दमखम दिखाया तथा वह राज्य सरकार से जिले में अपनी मनचाही ग्राम पंचायत व पंचायत समिति का गठन कराने में भी कामयाब हुए। ऐसी ही दो पंचायत समितियां हैं, सावर तथा अजमेर ग्रामीण। पंचायत राज चुनाव में इन दोनों पंचायत समितियों में भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड बनने पर इन पंचायत समितियों की अनदेखी होने लगी। पंचायत समिति सावर में तो गठन होने के बाद से अभी तक विकास अधिकारी का पद रिक्त चल रहा है। वहीं अजमेर ग्रामीण पंचायत समिति में पर्याप्त संसाधन ही नहीं है। यहाँ पर न तो वीसी कक्ष है और न ही सभा कक्ष। हालात यह है कि पंचायत समिति में पर्याप्त संसाधन नहीं होने के कारण पंचायत समिति की अभी तक एक भी साधारण सभा का आयोजन नहीं किया गया। अजमेर जिला परिषद सीईओ डॉक्टर गौरव सैनी ने पंचायत समिति में अतिरिक्त कक्षों के लिए आदेश जारी किए गए थे, लेकिन वह भी अभी तक अजमेर ग्रामीण पंचायत समिति को नहीं मिल पाए।